नमस्कार दोस्तों, मैं surajlal Sant Kabir Vidyapeeth के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी समस्त छात्र एवं छात्राओं का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए हम लोग प्रमुख रूप से इंडियन ज्योग्राफी के संदर्भ में आज हम लोग बात करेंगे। भारतीय भूगोल का एक प्रमुख टॉपिक है अपवाह तंत्र, नदियों के बारे में चर्चा किया जाए। क्या है मामला अपवाह तंत्र के बारे में, जो कि बेहद इम्पोर्टेंट है। अपवाह तंत्र क्या है, कैसे है, इस पे चर्चा किया जाए। ध्यान दीजिए, अपवाह तंत्र का मतलब क्या होता है। अपवाह तंत्र का मतलब ये होता है कि जब कोई जल, बहुत सारे जल की मात्रा एक जगह से दूसरे जगह पर अपवाहित हो करके जाती है और अपना जल एक जगह है, यहाँ से जल ला करके यहाँ पे गिरा रहा है, विसर्जित कर रहा है, उसे हम लोग एक तंत्र के माध्यम से अपवाह तंत्र कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ अपवाह तंत्र के कुछ प्रमुख शब्द हैं जो बेहद इंपॉर्टेंट हैं। वह क्या है? जैसे कि अनुवर्ती नदियाँ, एक शब्द है अनुवर्ती। अनुवर्ती क्या होता है? अनुवर्ती क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। अनुवर्ती का मतलब क्या? वे नदियां जो सामान्य ढाल की दिशा में बहती हैं उन्हें हम लोग अनुवर्ती नदियां कहते हैं। जैसे प्रायद्वीपीय भारत की नदियां, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ठीक है, ये कौन सी नदियां हैं? अनुवर्ती नदियां हैं। ठीक है, और वे नदियां जो हिमालय निर्माण से पहले बहती थी, ठीक है, यानी अपनी धाराओं की दिशा में स्थलों यानी कि पर्वतों को काटकर महाखड्ड गार्ज में प्रवाहित होती हैं, ऐसी नदियों को पूर्ववर्ती नदी कहते हैं। पूर्ववर्ती का मतलब क्या है कि जो नदियां हिमालय से पहले बहती थी और अपने पर्वतों को काट कर जो है, अपने पर्वतों को काट करके वो नदियां प्रवाहित हुई हैं, वो पूर्ववर्ती हैं। और वे नदियां जो सामान्य ढाल की दिशा में बहती हैं उन्हें हम अनुवर्ती नदियां कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं नदियों का कुछ अपवाह प्रतिरूप। कुछ पैटर्न होता है नदियों का जो बेहद इंपॉर्टेंट है। तो नदियों का कुछ अपवाह प्रतिरूप क्या होता है ये भी ध्यान रखें।
जैसे कि वृक्षाकार प्रतिरूप, वह नदियाँ जो स्थलीय, जो स्थल है उसके अनुसार बहती हैं और वृक्ष की शाखाओं के रूप में प्रवाहित होती हैं। जैसे दक्षिण भारत की तमाम सारी नदियाँ हैं कि जो वृक्षाकार ऐसे बहेंगी, वृक्ष की तरह जो है वृक्ष बना लेंगी, उसे हम वृक्षाकार प्रतिरूप कहते हैं, दक्षिण भारत की नदियाँ। आर्य प्रतिरूप, ऐसी नदियाँ जो केंद्र शिखर से निकलती हैं चारों तरफ, ठीक है, उसे हम आर्य प्रतिरूप कहते हैं। जैसे अमरकंटक पहाड़ी से निकलने वाली नर्मदा एवं सोन नदी आर्य प्रतिरूप है। फिर है जालीनुमा प्रतिरूप। जालीनुमा प्रतिरूप क्या होता है? जब नदियां जो है मुख्य नदियां एक दूसरे से समांतर बहती हैं और सहायक नदियां उस सहायक नदियां उससे समकोण पर मिलती हैं, तो ऐसे प्रतिरूप को हम लोग जालीनुमा प्रतिरूप कहते हैं, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, ये जालीनुमा हो गया। अब हम लोग बात करते हैं भारत की नदियों को अपवाह तंत्र के हिसाब से दो वर्गों में बांटा गया है। भारत की नदियों को अपवाह तंत्र के हिसाब से दो वर्गों में बांटा गया है। पहला है हिमालय की नदियां अपवाह तंत्र, दूसरा है प्रायद्वीपीय भारत की नदियां। तो जो हिमालयन की नदियां हैं अपवाह तंत्र, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हमेशा बारहमासी हैं। इनको हिम से, हिम के पिघलने से, बर्फ के माध्यम से जल जल की प्राप्ति होती है और वर्षा से जल की प्राप्ति होती है। लेकिन प्रायद्वीपीय भारत की नदियां जो है उन्हें सिर्फ वर्षा से जल की प्राप्ति होती है। ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो बात करते हैं हिमालयन की नदियों का अपवाह तंत्र के बारे में। तो हिमालय से निकलने वाली नदियां बारहमासी होती हैं, जैसा कि आपको हम बताएं, क्योंकि इसमें जल की प्राप्ति हिम के पिघलने से तथा वर्षा दोनों से होती है। अपने पर्वतीय मार्ग में नदियां गहरी गार्ज, महाखड्ड आकार की घाटियां, जलप्रपात का निर्माण करती हैं तथा मैदान में पहुंचने पर गोखुर झील, गोखुर गोखुर झील जो है, गोखुर झील मैदान और डेल्टाओं का भी बाढ़कृत मैदान का निर्माण करती हैं, डेल्टाओं का भी निर्माण करती हैं, ठीक है, ये नदियां, ठीक है। इसके बाद देखते हैं, अब हम लोग बात करते हैं हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियों के तंत्र के बारे में। तो तीन तंत्र है। पहला है सिंधु नदी तंत्र, पहला है सिंधु नदी तंत्र, दूसरा है आपका गंगा नदी तंत्र, फिर इसके बाद है ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। आइए एक एक तंत्र के बारे में बात करते हैं। बात हम लोग करते हैं सिंधु नदी तंत्र। देखिए, सिंधु नदी तंत्र के बारे में बात करें तो इसका उद्गम जो है तिब्बत में कैलाश पर्वत श्रेणी में, ठीक है, बोखरचू, बोखरचू वोखरचू के निकट एक हिमनद से होता है। इसे तिब्बत में सिंगी खम्बान अथवा शेरमुख, शेरमुख के नाम से भी तिब्बत में इसको जानते हैं, ठीक है। सिंधु नदी को थोड़ा सा हम लोग मैप में देखेंगे, ये नदी जो है, ये रहा आपका सिंधु नदी, ये आप देखेंगे ये जो है ना चेमायुंग डुंग, ठीक है, ये जो है एक ग्लेशियर है, यहाँ से ये निकल करके आप देख रहे हैं ये ऐसे ऐसे ये पाकिस्तान होते हुए अरब सागर में ये गिरती है सिंधु नदी जो है, ठीक है, ऐसे होते हुए ये अरब सागर में गिरती है, ठीक है। आप देख रहे हैं कि इसके दाएँ सिरे से एक श्योक नदी है मिलती है, श्योक नदी, ठीक है, और इसके बाएँ बहुत सारे सहायक नदी आप देख रहे हैं, यहाँ से झेलम नदी ऐसे निकल करके, ठीक है, झेलम नदी ऐसे ये यहाँ पे जा, फिर यहाँ से आप चिनाब नदी देखेंगे, फिर आप यहाँ रावी नदी देखेंगे, फिर आप यहाँ ब्यास नदी देखेंगे, ठीक है, ब्यास यहाँ की मिल जाती है, फिर यहाँ ये जो आपको ये सतलज का मार्ग है ये, ठीक है, सतलज आपका यहाँ से मानसरोवर झील से निकलता है, सतलज नदी जो है मानसरोवर झील के राकस ताल से निकलता है सतलज नदी, ठीक है। फिर इसकी सहायक नदी है झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज, ठीक है, तो ये उससे मिलता है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं तो सिंधु नदी के बारे में बात हम लोग करते हैं। देखो, सिंधु नदी अपने उद्गम से निकलने के पश्चात लद्दाख एवं जास्कर श्रेणियों के बीच से प्रवाहित होते हुए दमचोक के पास भारत में प्रवेश करती है, लेकिन भारत में इसकी कुल लंबाई 1114 किलोमीटर है, 1114 किलोमीटर है, जबकि इसकी कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है। सिंधु नदी की कुल लंबाई कितनी है? 2880 किलोमीटर है, लेकिन भारत में इसकी कितनी है? 1114 किलोमीटर है। सिंधु नदी की बाएँ एवं दाएँ दोनों तरफ से अनेक सहायक नदियाँ मिलती हैं, ठीक है, जैसे आपको हमने बताया झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, ठीक है। इसका मुहाना अरब सागर में है, आपको हमने बताया। सिंधु जल समझौता के अनुसार भारत इसका मात्र जो है 20% जल का उपयोग कर सकता है और बाकी पाकिस्तान करता है, ठीक है। इसके बाद इसकी सहायक नदियों में झेलम देखेंगे। झेलम नदी का उद्गम पीर पंजाल, जम्मू कश्मीर के पीर पंजाल गिरिपद में स्थित बेरिंग, बेरिंग के निकट शेषनाग झील से होता है। कौन सा झील है? शेषनाग, ठीक है, शेषनाग झील से होता है। तथा यह वूलर झील से होती हुई, यह नदी जो है झेलम वूलर झील से होती हुई पाकिस्तान में प्रवेश करती है। इससे पूर्व इस पे जो है मंगला डैम और जम्मू कश्मीर में तुलबुल परियोजना, उरी परियोजना भी झेलम नदी पर बना हुआ है। ये भी इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है।
फिर चिनाब नदी के बारे में बात करते हैं। चिनाब नदी सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है, जो हिमाचल प्रदेश में चंद्र और भागा नाम से दो भागों से निकलती है, ठीक है। निकलने के बाद इसे हम लोग चिनाब नदी बोलते हैं हिमाचल प्रदेश से। इस पर जो है प्रमुख जैसे बगलिहार परियोजना, सलाल परियोजना, दुलहस्ती परियोजना किस पे बना है? चिनाब नदी पे बना है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। रावी नदी, इसका उद्गम हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के पश्चिम में, पश्चिम से होता है रावी नदी। यह सिंधु के बाएं तट से मिलने वाली पांच नदियों में से एक है, ठीक है। ब्यास नदी, इसका उद्गम रोहतांग दर्रे के पास ही होता है हिमाचल प्रदेश में, जो ब्यास कुंड से निकल के हरिके नामक स्थान पर ब्यास नदी सतलज से मिल जाती है। ब्यास नदी जो हरिके नामक स्थान पर सतलज से मिल जाती है, ये हरिके नामक स्थान है, हरिके, हरिके नामक स्थान पर ये सतलज से मिल जाती है। और इसी, इसी एक सतलज बैराज का निर्माण हुआ है जिसे हरिके बैराज कहते हैं। और यहीं से जो है इंदिरा गांधी नहर निकला है, इंदिरा गांधी नहर निकला है जो भारत की सबसे बड़ी नहर है। थोड़ा सा मैप पे आपको हम दिखा देते हैं इसको, ये आप यहाँ देखेंगे, देखिए ये तो आपका रहा बोखरचू से, आपने देखा दमचोक के पास से प्रवेश कर गई सिंधु, ठीक है, ये सिंधु हो गई मीठनकोट के पास से, ठीक है, पाकिस्तान में है वो, ठीक है। फिर आप ये देखेंगे झेलम इसकी सहायक जो पीर पंजाल से निकली हुई है, चिनाब जो चंद्र और भागा से हिमाचल प्रदेश, रावी जो है रोहतांग दर्रे से हिमाचल प्रदेश, ठीक है, ब्यास भी हिमाचल प्रदेश, ब्यास जाके सतलज में मिला है, ठीक है। तो ये रहा, ठीक है। तो कहाँ कहाँ निकला है ये दर्रे हमने ये दिखाया आपको जगह, ठीक है। फिर लास्ट में सतलज है, तो आइए सतलज के बारे में बात करते हैं हम लोग। देखिए सतलज नदी जो है, सतलज नदी यह तिब्बत के, खास करके तिब्बत से निकलती है मानसरोवर झील से। तिब्बत के जो मानसरोवर झील के राक्षस जो ताल है एक, ठीक है, तिब्बत से निकलती है। इसको मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए सतलज नदी जो है ये आपका सतलज नदी है, ठीक है। ये मानसरोवर झील के राकस ताल से आपका सतलज नदी निकल रही है, ठीक है। और इस पे जो प्रमुख परियोजनाएं हैं, भाखड़ा नांगल परियोजना, भाखड़ा सतलज नदी पर बना है। भाखड़ा नांगल परियोजना किस पे बना है? सतलज नदी पर बना। ये इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। और हरिके बैराज जो आपको बताया है, रावी नदी के मिलने के बाद जो है सतलज से मिलती है, तो हरिके बैराज का निर्माण होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं गंगा नदी तंत्र के बारे में।
गंगा नदी तंत्र, ठीक है। गंगा नदी तंत्र में क्या है, देखिए सतोपथ, सतोपथ हिमानी से निकली अलकनंदा और गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से निकली भागीरथी देवप्रयाग में मिलने के बाद संयुक्त रूप से गंगा कहलाती हैं, ठीक है। तो सतोपथ हिमानी से निकला है, उसके बाद आप देखेंगे कि अलकनंदा निकली है सतोपथ हिमानी से, उसके बाद गोमुख के निकट से गंगोत्री निकली है। इसके बाद इन दोनों को निकलने के बाद जब देवप्रयाग में मिलता है तो इसे हम लोग संयुक्त रूप से गंगा कहते हैं, ठीक है। अब इसमें आप देखेंगे तो थोड़ा मैं चित्र आपको दिखा दूं यहाँ पे एक मैप के माध्यम से, ध्यान दीजिए। ये भागीरथी, ये भागीरथी नदी है, ये आपका अलकनंदा नदी है। ये जब देवप्रयाग में आके मिलती है तो यहाँ पे इसका नाम गंगा रखा गया है। फिर यहाँ से देखिए बढ़ते बढ़ते हरिद्वार, ऐसे ये जो है, ठीक है। अब ऐसी ये नदी निकलती हुई देखिए उत्तराखंड से निकलती हुई ये नदी ऐसे आपका ये पश्चिम बंगाल होते हुए बंगाल की खाड़ी में जो है ये नदी चल जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि इधर से अगर मैं बात करूँ इसकी सहायक नदियाँ, ठीक है, तो आप यदि बात करेंगे इसकी सहायक नदियों को तो दाएं से आप देखिए, दाएं से कौन सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। अगर आप गंगा नदी चूंकि इधर जा रही है, इधर जा रही है तो ये बाएं से आप ऊपर से देखेंगे तो इसकी सहायक यहाँ से रामगंगा नदी है, फिर गोमती नदी है जो फुलहर झील से निकलती है, ठीक है, मैदानी भाग से। फिर आपका शारदा नदी है, घाघरा है, राप्ती इधर निकलती आके पटना मिलती है। इधर आप देख रहे हैं गंडक नदी है, फिर कोसी नदी है सहायक, ठीक है, फिर महानंदा नदी है, ठीक है। ये गंगा की कई प्रकार की सहायक नदियां हैं, ठीक है। नेक्स्ट बातें क्या है, गंगा की सहायक नदियां जैसे बाएं तरफ से मिलने वाली राम गंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, बागमती, कोसी, महानंदा, जबकि दाएं तरफ से मिलने वाली नदियां यमुना, सोन, टोंस, कर्मनाशा है, ठीक है, जो आपको हमने बताया है। गंगा नदी की जो कुल लंबाई है 2525 किलोमीटर है, ठीक है। इसके बाद इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में है, ठीक है। भारत की सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है ये, और इस नदी के किनारे अगर सबसे बड़ा कोई शहर है तो आपका कानपुर है, जैसे कि आपको हम दिखा रहे हैं। ये आप देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, ये जो है यहाँ से निकली नदी, यहाँ भागीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग में मिल, मिला, यहाँ से गंगा ऐसे उत्तराखंड होते हुए फिर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश बिहार से होते हुए ये, ठीक है, फिर ऐसे ये पश्चिम बंगाल के रास्ते आपका बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है नदी, ठीक है। तमाम प्रकार की, जैसे देखिए बाएं तट पे आपने देखा कि कौन सी सहायक है, रामगंगा है। फिर दाएं तट पे आपने देखा यमुना नदी, इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक है, जो यमुना नदी बंदरपुछ, ठीक है, बंदरपुछ चोटी से निकलती है, बंदरपुछ यमुनोत्री जो है, यमुनोत्री बंदरपुश चोटी से निकलता है, यमुना हो गया। फिर यहाँ प्रयाग में, प्रयागराज में मिल, गंगा से मिल जाती है, ठीक है, दाएँ तट से मिलती है। फिर इधर से आप देख रहे हैं सोन नदी मिलती है, ठीक है, सोन नदी अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है। फिर आप इधर देख रहे हैं, ठीक है, यमुना की भी प्रमुख सहायक है, जैसे चंबल है, ठीक है, बेतवा है, केन है, ठीक है, और इधर टोंस नदी भी जाके गंगा से मिल जाती है, ठीक है। तो ये रहा गंगा के बारे में कुछ बेसिक बातें। ये चित्र के माध्यम से भी आप समझ सकते हैं कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे है, ठीक है। तो ये हो गया। और क्या बात है, गंगा नदी को बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसे पद्मा के नाम से जानते हैं। और अंत रूप से जब ये ब्रह्मपुत्र नदी के साथ मिलती है और, और बांग्लादेश बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो इसे मेघना के नाम से जानते हैं, मेघना, ठीक है। गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक हमने बताया आपको यमुना नदी है, जो कि यमुनोत्री हिमनद के बंदरपुश चोटी से निकलती है और प्रयागराज में ये गंगा के दाएँ तट पर मिलती है, ठीक है, ये बात हमने आपको बताया, ठीक है। और यमुना की भी सहायक हमने बताया, गंगा नदी पर ही राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या वन जो एक है, जो इलाहाबाद से लेकर हल्दिया तक है, ये गंगा नदी पर ही बना हुआ है, ये भी इम्पोर्टेंट बात है, ठीक है। ये हो गया गंगा नदी के बारे में। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं ब्रह्मपुत्र, ठीक है, बे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर है, ठीक है, जो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर है, ठीक है, इस ग्लेशियर से निकलते हुए तिब्बत में इसको सांगपो के नाम से जानते हैं, तिब्बत में इसको सांगपो के नाम से जानते हैं। फिर ये नदी ऐसे बढ़ते हुए अरुणाचल प्रदेश में, ये नामचा बारवा पर्वत है कि जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, ये दर्रा है यांगयाप दर्रा, ठीक है, इसके दर्रे के बगल से ही निकलती है, ठीक है, ये अरुणाचल प्रदेश में फिर प्रवेश करती है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करते हुए फिर यही नदी आप देखेंगे कि बांग्लादेश में निकल जाती है, ठीक है। तो आइए इसके बारे में भी कुछ जानते हैं। इसकी कुछ बहुत सहायक नदियां हैं, जैसे आप देखेंगे तिस्ता भी इसी की सहायक नदी है, संकोश, ठीक है, तो इसी से जुड़ी हुई सहायक नदी है। मानस जो है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, कामेंग, ठीक है, कामेंग भी इसी की सहायक नदी है, ठीक है, धनसिरी इसी की सहायक नदी है, माजुली, माजुली आपको पता है एक नदी द्वीप है, ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी पर एक माजुली जो है एक द्वीप है, नदी द्वीप है, ठीक है। तो इस प्रकार ब्रह्मपुत्र नदी का भी अपवाह बहुत ही बड़ा है, परंतु इसका अपवाह पूरी तरीके से भारत में बहुत अधिक नहीं है। भारत में अगर अपवाह तंत्र बड़ा है तो गंगा नदी का है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है।
तो हमने जैसा आपको बताया कि हिमालय के उत्तर में स्थित मानसरोवर झील के पास से कैलाश श्रेणी के चेमायुंगडुंग हिमानी से निकलने वाली नदी ब्रह्मपुत्र है, ठीक है। तिब्बत में इसे जैसे हमने आपको बताया सिंटेक्सियल बॉन्ड के सहारे नामचा बारवा के निकट जो है ये मध्य हिमालय को काटते हुए भारत के अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है, ठीक है। और ब्रह्मपुत्र को अरुणाचल प्रदेश में दिहांग के नाम से भी जानते हैं और ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फैक्चुअल डेटा है। और यह विश्व की सबसे लंबी नदियों में से एक है, ठीक है, जो गंगा नदी के साथ मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा बनाता है, ठीक है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां जो आपको हमने बताया सुबनसिरी है, सुबनसिरी, ठीक है, मानस, तिस्ता, दिहांग, लोहित, धनसिरी प्रमुख नदियां हैं, ठीक है। ये इसको इसका हमने आपको चर्चा किया, ठीक है, ये चित्र के माध्यम से। तो ये रहा अपवाह तंत्र, और खास करके अपवाह तंत्र हिमालय नदियों का अपवाह तंत्र, जिसमें हमने देखा सिंधु नदी अपवाह तंत्र, गंगा नदी अपवाह तंत्र एवं ब्रह्मपुत्र नदी अपवाह तंत्र। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं उसके क्या अपवाह तंत्र हैं, ठीक है। जय हिंद।